हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, इस वीडियो में कुछ अच्छे सेटअप्स दिख रहे हैं आने वाले वीक्स के लिए, हम उन्हें डिस्कस करेंगे। साथ में जो पिछले हफ्ते हमारी रिकमेंडेशन थी उस पर भी डिस्कशन करेंगे कि उसमें भी क्या करना चाहिए, प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या क्या आगे की हमारी स्ट्रेटजी रहेगी। तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल और सिंप्लीफाइड वे में डिस्कस करेंगे। और सबसे ज़रूरी चीज़ होता है लॉजिक, कि इन सारी ट्रेड्स के पीछे, इन सारे सेटअप्स के पीछे लॉजिक क्या है, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्योंकि विदाउट लॉजिक ट्रेड करना अगेन बैटिंग है, और बैटिंग करने के लिए हम लोग नहीं है। हम लोग एक लॉजिकल प्रोसेस फॉलो करने के लिए मार्केट में ट्रेड करते हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इन शेयर्स के बारे में जानने का ट्राई करते हैं। तो टोटल 12 सेटअप्स हैं, 12 में से कुछ नए सेटअप्स हैं, कुछ पुराने सेटअप्स हैं लास्ट वीक के। तो एक एक करके हम सबको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले balkrishna industries से स्टार्ट करते हैं। तो balkrishna industries का अगर हम पास देखें तो इसका ऑल टाइम हाई 2723 का है, जो लास्ट ईयर लगा था। उसके बाद से शेयर इस पूरे साल में करेक्शन में है, ठीक है। अब हुआ क्या था, 2-3 हफ्ते पहले इस शेयर ने मॉर्निंग स्टार की फॉर्मेशन करी थी। मॉर्निंग स्टार एक candlestick पैटर्न होता है जो बुल के कमबैक को शो करता है। और इस मॉर्निंग स्टार की इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जा रही थी। क्यों बढ़ जा रही थी? क्योंकि जो मॉर्निंग स्टार बना था ये इंपॉर्टेंट support zone पे बना था। 1850 से 1900 का एक support zone आ रहा था, उसमें इसने इस मॉर्निंग स्टार की फॉर्मेशन करी थी। दैट्स वाई मॉर्निंग स्टार और ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा था, तो इसलिए इसको बाय रिकमेंड किया गया था हमारी साइड से, क्योंकि support पे मॉर्निंग स्टार की फॉर्मेशन थी। स्टॉप लॉस था 1850 ऑन क्लोजिंग बेसिस पे, और जो टारगेट इसमें थे, दो टारगेट थे, एक 1950 का था, एक 2000 का था। इस वीक क्या हुआ, इस वीक शेयर ने सक्सेसफुली अपना जो टारगेट है उसे अचीव किया। अगर इस वीक का हम हाई देखें तो two thousand three rupees eighty पैसे का है। तो बालकृष्णा ने, क्योंकि मार्केट पिछले कुछ टाइम से साइडवेज चल रही थी, या हम कह सकते हैं जो मोमेंटम था वो लार्ज कैप में था, स्मॉल कैप में मोमेंटम नहीं था। दैट्स वाई balkrishna industries नहीं चल रहा था। 2-3 हफ्ते लिए इसने, बट सक्सेसफुली अपना टारगेट अचीव किया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ जिन्होंने ये ट्रेड ली थी उन्होंने अपना प्रॉफिट सक्सेसफुली बुक कर लिया होगा। तो इस ट्रेड में हम ये कह सकते हैं कि हमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, तो क्योंकि हमारा टारगेट सक्सेसफुली अचीव हो गया। अगर स्टिल आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो आप क्या कर सकते हो, वेट कर सकते हो। अभी भी सेटअप कोई बुरा नहीं है, अभी भी शेयर दोबारा दो हज़ार रुपये के रेट दिखा सकता है। अब की बार दिखाए तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ठीक है। होपफुली ये पहला चार्ट था, आपको क्लियर होगा। अब हम दूसरे चार्ट पे चलते हैं। दूसरी रिकमेंडेशन लास्ट वीक हमने dabur की दी थी।
ठीक है, dabur की क्यों रिकमेंडेशन दी थी? क्योंकि dabur का एक इंपॉर्टेंट support आ रहा था पाँच सौ पच्चीस रुपये पे और उससे भी इंपॉर्टेंट support आ रहा था पाँच सौ रुपये पे। पाँच सौ रुपये एक तो आप हॉरिजॉन्टल ड्रॉ करोगे तो भी मिल जाएगा आपको, साथ में gann theory से भी बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल था। तो अच्छा सेटअप दिख रहा था शेयर में, इसलिए बाई की रिकमेंडेशन थी। स्टॉप लॉस होना चाहिए था 500 ऑन क्लोजिंग बेसिस का, बाई के ट्रेड ले सकते थे, क्योंकि अगर हम देखें तो शेयर काफ़ी डीप करेक्शन में था। शेयर ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था 659 का लास्ट ईयर एंड में सितंबर अक्टूबर में। उसके बाद से इन्फ्लेशन के कंसर्न मार्केट में आ गए और इन्फ्लेशन के कंसर्न के कारण जो एफएमसीजी सेक्टर है वो काफ़ी डीप करेक्शन में आया, तो शेयर में भी काफ़ी तगड़ा करेक्शन आया था। तो शेयर ने अच्छा सेटअप दिखाया था, 525 पे hammer कैंडल की फॉर्मेशन करके गया था। अगर किसी बिगनर को ये नहीं पता hammer कैंडल क्या होती है तो हम उस पर ऑलरेडी एक detail and simplified video already upload कर चुके हैं, आप उसे रिफर कर सकते हो और जान सकते हो कि hammer कैंडल क्या होती है। अगर मैं फिर भी बताऊं तो hammer कैंडल सिंपल सी एक कैंडल होती है जो बुल के कमबैक को शो करती है। जिस तरह बालकृष्णा में हमने देखा कि मॉर्निंग स्टार बन रहा था, उसी तरह dabur में hammer बन रहा था। तो इसलिए ये रिकमेंडेड था कि शेयर हमें बाय करना चाहिए। पहला टारगेट था 550 का। अच्छी बात है, शेयर ने अपना पहला टारगेट सक्सेसफुली अचीव कर लिया है। इस हफ्ते का हाई है 554 का एंड जो क्लोजिंग है वो 551 की आई है। ठीक है, तो अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, होपफुली आपने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। नहीं किया तो मंडे को कर सकते हैं, मंडे को भी आपको इसी रेट के आसपास मिल जाएगा। और अगर आपका व्यू आने वाले एक डेढ़ महीने का, दो महीने का, यानी आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म प्ले कर सकते हैं इस शेयर में, तो आप छः सौ रुपये के टारगेट के लिए बैठ सकते हैं। बट अगर आप 600 का इंतजार करोगे तो 550 का ऑन क्लोजिंग बेसिस अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। ठीक है, तो अगर हम देखें बालकृष्णा और dabur दोनों ने सक्सेसफुली अपने टारगेट अचीव कर लिए हैं। मैंने तो अपने प्रॉफिट बुक्स बुक कर लिए हैं क्योंकि मैं थोड़ा लॉन्ग टर्म प्ले नहीं कर रहा हूँ अभी, शॉर्ट टर्म जो डिसेंट प्रॉफिट आ रहा है उसको बुक करता हुआ चल रहा हूँ। तो अगर आपने बुक नहीं किया आप बुक कर सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा लॉन्गर व्यू रख सकते हैं तो आप होल्ड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये दोनों ट्रेड क्लोज हो चुकी हैं। अब चलते हैं तीसरी ट्रेड पे, muthoothfinance पे। muthoothfinance भी काफ़ी डीपर करेक्शन में है शेयर। ऑल टाइम हाई सत्रह सौ इक्कीस रुपये नाइन्टी फाइव पैसे का है, जो लास्ट ईयर नवंबर में लगा था। तो अभी तक जो दो स्टॉक हमने पहले लिए, तीसरा ये स्टॉक है, तीनों काफ़ी डीपर करेक्शन में है 2022 में। 2021 में अपना ऑल टाइम हाई लगा के 2022 में काफ़ी ज़्यादा डीपर करेक्शन में चल रहे हैं। तो शेयर क्यों रिकमेंड किया गया था पहले ये देखते हैं। तो शेयर ने बुलिश एनगल्फिंग की फॉर्मेशन करी थी, ये है bullish engulf. Bullish engulf again एक candlestick पैटर्न होता है जो ये शो करता है कि मार्केट में बुल कमबैक कर चुका है and it's a good time to buy.
अब ये बुलिश एनगल्फ और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि muthoothfinance में एक जोन आ रहा था साढ़े नौ सौ से हज़ार रुपये का, ये वहाँ पे बना था। हज़ार और साढ़े नौ सौ का ये जोन gann theory से भी बड़ा इंपॉर्टेंट था, हॉरिजॉन्टली भी था। दैट्स वाई इस बुलिश एनगल्फिंग की इंपॉर्टेंस बढ़ रही थी। साथ में मेरा एक बड़ा फेवरेट पैटर्न है डबल बॉटम, उसकी एग्रेसिव एंट्री भी फॉर्म हो रही थी। और एग्रेसिव एंट्री डबल बॉटम की बड़ी हायर कन्विक्शन की हमें ट्रेड देती है, ऑलमोस्ट श्योर शॉट ट्रेड देती है, काफ़ी फ्रिक्वेंटली बनती है, तो हाईली रिकमेंडेड होती है फ्रॉम my side. तो एग्रेसिव एंट्री भी बनाई थी इसने डबल बॉटम की, तब इसकी रिकमेंडेशन दी गई थी। अगेन जो मिड, मिड कैप शेयर हैं या जो नॉन निफ्टी शेयर हैं बेसिकली मैं कहूँगा, उनमें इतना मोमेंटम नहीं है। तो शेयर क्या कर रहा है, पिछले चार हफ्ते से, लास्ट चार हफ्ते से आ, अपना पहला टारगेट 1050 का अचीव कर रहा है, उसे रसिस कर रहा है। यानी 1050 के ऊपर जाता जरूर है वीक के दौरान, बट क्लोजिंग नीचे दे देता है। जैसे इस वीक भी आप देखो 1050 का हमारा टारगेट सक्सेसफुली अचीव कर रहा है। तो मैं अगर डाटा दिखाऊं एक हज़ार चौंसठ का हाई है, तो मैं पिछले चार वीक से क्या कर रहा हूँ, नीचे खरीद के ऊपर 1050 पे बेच रहा हूँ। यही मैंने आपको रिकमेंड किया था। अगर आपने भी ऐसा किया है तो पिछले चार हफ्तों में काफ़ी डिसेंट प्रॉफिट आया होगा। अगर आपने नहीं किया, आप थोड़े से लॉन्गर प्लेयर हैं तो आप होल्ड करिए, कोई दिक्कत नहीं है। आ, मुझे ऐसा लगता है शेयर तैयारी कर रहा है 1050 के ब्रेकआउट की, जल्दी ब्रेकआउट कर देगा और 1075 और 1100 के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। 1075 का टारगेट ये ऑलरेडी एक बार अचीव कर चुका है, बट स्टिल आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया है, कोई दिक्कत नहीं, इंतज़ार कीजिए, दोबारा ये टारगेट्स आ जाएंगे। और जो शेयर में अपसाइड पोटेंशियल है, अगर आप थोड़े से लॉन्गर प्लेयर हो, आने वाले 2-3-4 महीने का व्यू लेके चल रहे हो, तो 1250 का एक लेवल है जो यहाँ से अचीवेबल लगता है कि muthoothfinance इसे अचीव कर लेगा लगता है। स्टॉप लॉस जो होगा 950 का ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस होगा, ठीक है। तो ये हमारी तीसरा स्टॉक था। इसमें भी क्या है, पहला टारगेट आ चुका है, आप स्कैल्पिंग या छोटी-छोटी ट्रेड्स कर सकते हो। लॉन्ग टर्म ट्रेडर हो, थोड़े से लॉन्गर व्यू के ट्रेडर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बैठे रहिए। 1075 और 1100 के टारगेट ये शेयर दोबारा दिखा देगा, ठीक है। अब चलते हैं चौथी ट्रेड में, जो हमारी एक रियल्टी सेक्टर से थी, जिसका नाम था godrej properties. शेयर को अगर देखें, शेयर का ऑल टाइम हाई लगा है 2598 का, अप्रॉक्सीमेटली 2600 रुपये का, 11 अक्टूबर 2021 को। तो अगेन एक और शेयर आ गया जिसने लास्ट ईयर एंड में अपना ऑल टाइम हाई लगाया था। ये साल अगेन इस शेयर के लिए बुरा रहा है, काफ़ी डीपर करेक्शन में रहा है शेयर। और क्या रीज़न था इसको रिकमेंड करने का, पहले वो देखते हैं। अगेन मेरा फेवरेट पैटर्न डबल बॉटम बना हुआ था, hammer बनाया था इसने, hammer बना के डबल बॉटम की एग्रेसिव एंट्री दी थी 26 सितंबर वाले हफ्ते में। और ये hammer की इंपॉर्टेंस इसलिए भी बढ़ रही थी क्योंकि एक 1150 से 1200 का support zone आ रहा है शेयर में, जहां से इसने लास्ट बार भी hammer बना के बाउंस बैक किया था 20 जून 2022 में। तो 20 जून 2022 में जब इन्फ्लेशन के कंसर्न के कारण मार्केट गिरा था तो ये शेयर इसी support zone में आया था और वहां से इसने बाउंस बैक करा था। तब बड़ा स्टीपली बाउंस बैक करा था, बड़ा कन्विंसिंगली बहुत फास्टली बाउंस बैक किया था। अब की बार नॉन निफ्टी शेयर में मोमेंटम ना होने के कारण साइडवेज सा हो गया। तो hammer था, एग्रेसिव एंट्री थी डबल बॉटम की, बड़ा इंपॉर्टेंट support zone था, तभी इसको बाय करने के लिए मैंने कहा था। ठीक है जी। आ, क्या टारगेट दिए थे? पहला टारगेट दिया था 1250, जो मुझे लगता था लगभग श्योर शॉट आ जाएगा, हमने पहले भी कहा था। और अच्छी बात है इस हफ्ते मैंने इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया है। क्यों? क्योंकि हमारा टारगेट आ गया है 1249 का आ गया है, एक आध रुपये नीचे तक। आ, आपने नहीं किया है, 1246 की क्लोजिंग आई है, बने रहिए, मंडे को दिखा देगा 1250 का ये लेवल दोबारा से। तो आपने फ्राइडे को नहीं किया, आप मंडे को प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और अगर आपका व्यू थोड़ा सा लॉन्गर है, आप थोड़े से लॉन्गर टर्म के ट्रेडर हैं, तो क्या कर सकते हैं, 1500 तक के टारगेट के लिए बैठ सकते हैं, यानी आपका व्यू 3-4 महीने का है तो। लेकिन तभी बैठिएगा जब ये 1250 के ऊपर वीकली क्लोजिंग दे दे एंड सस्टेन करने लग जाए, तब ये इन द लॉन्गर रन 1500 तक के टारगेट भी आपको दिखाने में इनेबल हो जाएगा। तो चार में से जो चार हमने डिस्कस करे, बालकृष्णा, dabur, godrej properties, इन तीनों में प्रॉफिट बुक किया जा चुका है। ये हफ्ता क्या रहा, पिछले 2-3 हफ्ते से जो कंसोलिडेशन हो रहा था, जो हम रिकमेंड कर रहे थे, वो कंसोलिडेशन में चल रहे थे। इस हफ्ते मोमेंटम आया, एक्सपायरी भी थी, उसका एक ट्रिगर ये भी था, और जो टारगेट्स थे वो बड़े ईजिली अचीव हो गए। ठीक है, मुथूट में वेट करना चाहिए। अब चलते हैं अगले स्टॉक में, tcs. थोड़ा काउंटर ट्रेड थी क्योंकि IT sector काफ़ी प्रेशर में चल रहा है, इंटरेस्ट रेट हाइक होने के कारण, ग्रोथ सेक्टर के कनेक्शन के कारण। तो भी फिर भी मेरा फेवरेट सेटअप बन रहा था इसमें, तो मैंने इसे रिकमेंड किया था। अगर हम शेयर को डिस्कस कर लें तो ऑल टाइम है हाई अराउंड 4000 का था, स्पेसिफिकली 4043 का था, जो लास्ट ईयर लगा था, सॉरी लास्ट ईयर नहीं, इसी ईयर स्टार्टिंग में लगा था। उसके बाद से ग्रो इंटरेस्ट रेट हाइक होने की जब से न्यूज़ेज आई तो सारे IT share गिरे, पूरी IT index ही गिरी, तो tcs तो ऑब्वियस है गिरना चाहिए था। शेयर ने अगेन इसमें डबल बॉटम बनाया था। अगेन डबल बॉटम बड़ा कन्विंसिंग, बड़ा फ्रीक्वेंटली बनने वाला पैटर्न है, उसकी एग्रेसिव एंट्री ग्रैब करके आप काफ़ी डिसेंट प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। बुलिश थ्रस्टिंग के साथ इसने एग्रेसिव एंट्री दी थी।
बुलिश टेस्टिंग था, एग्रेसिव एंट्री थी, साथ में बड़ा इंपॉर्टेंट support zone था 2950 से 3000 का। लास्ट बार जून में जब इन्फ्लेशन के कंसर्न के कारण मार्केट करेक्ट होके बाउंस बैक किया था, तब भी, भी शेयर वहीं से बाउंस बैक हुआ था। ठीक है, इंपॉर्टेंट गेन लेवल भी था 3000 का। तो हम ये कह सकते हैं बहुत सारी चीज़ें इशारा कर रही थी कि share is a must buy share, because बहुत सारी थ्योरीज एक साथ कंक्लूड करके ये हमें कह रही थी। तो बाई की रिकमेंडेशन दी थी। पहला टारगेट 3050 और 3100 का था, दोनों टारगेट ये सक्सेसफुली अचीव कर चुका है। अभी इकतीस सौ तिरसठ रुपये पे चल रहा है। अपसाइड पोटेंशियल जो इसमें दिया था 3250 का है। अगर आप इसमें प्रॉफिट बुक कर चुके हो तो अच्छी बात है, और अगर आपके अंदर थोड़ा सा पेशेंस है, आप थोड़ा वेट कर सकते हो, तो मेरी तरफ से 90% चांसेस है कि ये 3250 का टारगेट दिखा देगा। मेरे पास स्टिल पोजीशन बनी हुई है, मैं 3250 का वेट कर रहा हूँ। अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। ठीक है, होपफुली ये पॉइंट भी आपको क्लियर होगा। अब चलते हैं अगली रिकमेंडेशन पे, जो थी hdfclife की। अब अगर हम hdfclife को देखें तो hdfclife का बड़ा इंपॉर्टेंट support zone आ रहा था 500 से 525 रुपये का। इससे पहले शेयर बड़ा डीपर करेक्शन में, अगेन ये भी निफ्टी का शेयर है, डिस्पाइट काफ़ी डीपर करेक्शन में है। 30 अगस्त 2021 को इसने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था, जो अराउंड सात सौ पिचहत्तर रुपये का था। वहाँ से ये करेक्ट आया, करेक्ट होके आया, और इस साल में तो एक रेंज में ही घूम रहा है, ऑलमोस्ट पूरा साल निकलने वाला है, दो एक महीने बचे। तो शेयर ने अगेन एक hammer कैंडल की फॉर्मेशन करी थी। hammer कैंडल ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, एक कैंडल होती है बड़ी सिंपल सी, जो बुल के कमबैक को शो करती है। स्टिल आपको और डिटेल में जानना है hammer को तो ऑलरेडी एक वीडियो हम बना के अपलोड कर चुके हैं, आप उसको गो थ्रू कर सकते हो और hammer कैंडल को और अच्छे से समझ सकते हो। ठीक है, आ, तो बाय रिकमेंड था क्योंकि hammer बना था, इंपॉर्टेंट support zone था। साथ में अगर हम देखें तो इसमें भी सेम था, आ, मैंने इसमें ड्रॉ नहीं किया, आ, लेकिन मेरे फेवरेट पैटर्न डबल बॉटम की एग्रेसिव एंट्री थी, हम कह सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा सेटअप था इसमें अगेन, तो ये अगेन इसमें सेटअप था, तो इसलिए बाई की रिकमेंडेशन दी गई थी। स्टॉप लॉस होना चाहिए था 500 ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस। यहाँ पे मैंने जितने भी शेयर्स आपके साथ डिस्कस किए उसमें एक टर्म बार बार डिस्कस करी, वीकली क्लोजिंग बेसिस। तो क्लोजिंग बेसिस बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मार्केट में। क्लोजिंग बेसिस का मतलब है जब कैंडल की क्लोज नीचे आ जाए देन हमें एक्सेप्ट करना है कि ट्रेड गलत हो गई है एंड देन हमें एग्जिट करना है। ठीक है जी, टारगेट था 550 का, 575 का, और जो अपसाइड पोटेंशियल इस शेयर में आने वाले दिनों में देख सकते हैं वो 600 रुपये का था। पिछले हफ्ते काफ़ी शेयर का अगर हम देखें तो हाई लगा है 548 का, इस हफ्ते भी अराउंड वही हाई है, तो 547 का हाई है। तो 550 का टारगेट था, पहले टारगेट के ऑलमोस्ट पास आके हल्का सा गिर गया है शेयर। तो अगर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया अच्छी बात है, नहीं किया है या पहले ट्रेड नहीं ली थी तो अभी भी एंट्री कर सकते हैं। अभी भी दोबारा शेयर ये एंट्री करने का मौका दे रहा है। मैंने फ्राइडे को एंट्री करी थी, ठीक है, तो दोबारा एंट्री करने का मौका दे रहा है, आप एंट्री कर सकते हैं। प्रॉफिट बुक कर चुके हैं तो दोबारा एंट्री कर सकते हैं। सेटअप में कोई खराबी नहीं है, सेटअप काफ़ी अच्छा स्टेबल सेटअप दिख रहा है शेयर में। तो पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए ऑन क्लोजिंग बेसिस। एक्यूमुलेट करिए, दोबारा साढ़े पाँच सौ का टारगेट दिखा सकता है, आप उसको बुक कर सकते हैं, या साढ़े पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग दे तो पाँच सौ पिचहत्तर के टारगेट के लिए भी वेट कर सकते हैं। मार्केट में हो क्या रहा है, एक्सेप्ट कुछ हैवी वेट्स के शेयर्स में मोमेंटम नहीं है। तो जो मैं डिप्लॉय कर रहा हूँ या जो इस वक्त डिप्लॉय करने के लिए मेरे हिसाब से बेस्ट स्ट्रेटजी है वो ये है कि शेयर्स एक कंसोलिडेशन रेंज में चल रहे हैं, तो आप नीचे आए, एक्यूमुलेट करो, एंट्री लो, और जो पहला resistance है जिसको वो रेसिस्ट कर रहे हैं वहाँ पे उसे बेचो। तो बार बार वो एंट्री दे रहे हैं। जैसे ही ब्रेकआउट होगा, मोमेंटम आएगा, तब मोमेंटम ट्रेड ले सकते हो ब्रेकआउट होते ही, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप अपनी कैपिटल पे मैक्सिमम आरओआई जनरेट कर सकते हो। सारा गेम रिटर्न जनरेट करने का है कि हम अपनी कैपिटल पे कितनी रिटर्न जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था। इसके अपार्ट एक और रिकमेंडेशन थी divislab की। divislab एक फार्मा सेक्टर का शेयर हमने उठाया था, ये भी निफ्टी का शेयर था। तो अगर हम देखें क्यों रिकमेंडेशन थी, डिवीज का ऑल टाइम हाई 18 अक्टूबर 2021 को लगा था, फाइव फोर टू फाइव का था। उसके बाद से शेयर ने दो तीन क्वार्टर में काफ़ी डिसअपॉइंटिंग रिजल्ट दिए, तो शेयर एक बड़े डीपर करेक्शन में आ गया। आ, बहुत इंपॉर्टेंट जोन है 3450 से 3500 का, जहां से ये बाउंस बैक कर रहा है। अगर आप देखोगे 23 मई को जब इसके बेकार क्वार्टरली रिजल्ट आए थे तब भी, भी इसने यहाँ से बाउंस बैक किया था। फिर 22 अगस्त को भी वहीं से hammer बना के बाउंस बैक किया था। यहाँ पे हमने रिकमेंड भी किया था इसे, क्योंकि डबल बॉटम की एग्रेसिव एंट्री थी। आ, अभी दोबारा ये वहीं पर आया टेन अक्टूबर 2022 को, तब हमने दोबारा रिकमेंड किया था कि 3450 से 3500 का जोन आ रहा है। अगेन शेयर वहाँ पे मिल रहा है, उठाना बनता है। 3450 स्टॉप लॉस हो जाएगा ऑन क्लोजिंग बेसिस। जो इमीडिएट टारगेट ये दिखा सकता है 3750 का है, क्योंकि वो इसका इमीडिएट resistance है। एंड अपसाइड पोटेंशियल जो शेयर में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो 4000 का है। तो रिकमेंड करने के बाद अगर हम देखें तो लास्ट वीक ये three six three nine, three six six nine तक गया है। जो हमारा टारगेट था वो तो अचीव नहीं किया है, उससे पहले से ही रिवर्स हो गया है। और जो क्लोजिंग आई है इस हफ्ते की वो थर्टी फाइव फोर्टी सेवन पे आई है। तो अगर ऑब्वियस अभी तो प्रॉफिट बुक करने का टाइम आया नहीं था, अगर आपने पोजीशन बना ली है बने रहिए, नहीं बनाई है अभी भी ग्रैब कर सकते हैं। 3450 से 3500 का जोन है, यहाँ पे उठाना बनता है। 3450 लेकिन स्टॉप लॉस होगा ऑन क्लोजिंग बेसिस, और 3750 और 4000 के टारगेट के लिए हम बैठ सकते हैं। यहाँ पे मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, अभी हमारे मार्केट में क्या चल रहा है, कॉर्पोरेट अर्निंग का सीज़न चल रहा है, यानी रिजल्ट सीजन चल रहा है। तो जब भी, भी हम कोई ट्रेड लेते हैं, हमें ये ध्यान में रख लेना है कि कुछ दिनों में, यानी 2-4 दिन के आगे पीछे स्पैन में किसी कंपनी के रिजल्ट तो नहीं आ रहे, क्योंकि टेक्निकल को फेल सिर्फ न्यूज़ कर सकती हैं और न्यूज़ ऐसी ही हो सकती है। मान लीजिए हमने डिवीज़ में पोजीशन बनाई और डिवीज़ ने बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग रिजल्ट पोस्ट कर दिए, तो फिर हमारी ट्रेड गलत हो सकती है। तो ये हमें एक कॉशियसली पॉइंट है जो ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। अगली रिकमेंडेशन थी voltas की। voltas भी काफ़ी डीपर करेक्शन में है शेयर। शेयर ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था 18 अक्टूबर 2021 को 1356.90 का। तो मोस्टली शेयर्स जो हम डिस्कस कर रहे हैं सब आ, 2021 में अपना ऑल टाइम हाई बना के डीपर करेक्शन में। उसके बाद इसने डेली चार्ट में एक हेड एंड शोल्डर बनाया। हेड एंड शोल्डर भी एक पैटर्न होता है जो काफ़ी बड़ी बीरिशनेस को शो करता है। आप मान के चलो अगर डेली वीकली चार्ट में बन जाता है तो शेयर 8 से 10 परसेंट तो ईजिली करेक्ट हो जाता है। हुआ भी वही शेयर के साथ, 8 से 10 परसेंट का करेक्शन आया। उसके बाद शेयर एक चैनल में मूव करने लग गया। अगर आप डेली चार्ट में देखोगे तो बड़े अच्छे चैनल में मूव कर रहा था शेयर। शेयर ने चैनल का डाउन साइड ही ब्रेकआउट दिया और उसके बाद हमने इसे रिकमेंड किया था क्योंकि इसने इसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट support zone या गैन लेवल आ रहा था 850 से 900 के बीच में। वहाँ पर इसने 26 सितंबर वाले हफ्ते में एक hammer कैंडल की फॉर्मेशन करी थी, तब इसको रिकमेंड करना करा गया था क्योंकि अगेन hammer काफ़ी फ्रिक्वेंटली बनता है, डबल बॉटम काफ़ी फ्रिक्वेंटली बनता है। अगर आप इन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को, सपोर्ट्स को कंबाइन करके भी ट्रेड कर लोगे तो भी मार्केट में एक डिसेंट प्रॉफिट कमा लोगे। कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, सिंप्लीफाइड वे में भी काफ़ी अच्छी ट्रेडिंग करी जा सकती है, ठीक है। तो रिकमेंड किया गया था 850 on weekly closing stop loss होना चाहिए था, 925, 950 टारगेट्स होंगे। अपसाइड पोटेंशियल जो देख रहा था वो हज़ार रुपये का दिख रहा था। शेयर ने अगले हफ्ते ही अपना पहला टारगेट अचीव कर दिया था, नौ सौ छत्तीस रुपये तक गया था और वहाँ से शेयर में करेक्शन आ गया। आ, अब अगर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया था अच्छी बात है, नहीं किया था एक्यूमुलेट कर सकते हैं, साढ़े आठ सौ के ऊपर ही है। अगर मैं डेली चार्ट में भी दिखाऊं तो डेली चार्ट में भी एक कंसोलिडेशन में चल रहा है, बहुत गंदे कंसोलिडेशन में चल रहा है, ये आप देख सकते हैं। बेसिकली कर क्या रहा है, आठ सौ पिचहत्तर का गैन लेवल है, उसे रसिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो सेटअप बहुत अच्छा बना हुआ है, स्टिल एक्युमुलेट कर सकते हैं, बट द रिस्क इज इसके रिजल्ट आ रहे हैं। I think first of November को इसके रिजल्ट है, तो उसके लिए एक ट्रिगर है, क्योंकि आप देखोगे शेयर बहुत अच्छे खासे कंसोलिडेशन जोन में फंस चुका है। अब वो रिजल्ट इसके लिए ट्रिगर बन सकते हैं। कैसा ट्रिगर? अगर वो रिजल्ट थोड़े बहुत भी अच्छे आ जाते हैं तो जो इसका एक्यूमुलेशन जोन है ना, ये कंप्लीट हो जाएगा और ये फटेगा बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा चल सकता है यहाँ से ये शेयर। और अगर बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग, थोड़े बहुत डिसअपॉइंटिंग आते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मार्केट ऑलरेडी डाइजेस्ट करके बैठा हुआ है, शेयर 30 से 35% करेक्शन में खड़ा हुआ है, तो नॉर्मल से रिजल्ट, हल्के फुल्के नेगेटिव रिजल्ट कुछ फ़र्क नहीं डालेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा कुछ शॉकिंग रिजल्ट होंगे तो ये डाउनसाइड ब्रेकआउट दे सकता है। तो अगर आप ये रिस्क ले सकते हो, आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा शॉकिंग रिजल्ट नहीं पोस्ट होंगे, तो आप इसे एक्युमुलेट कर सकते हो। स्टिल काफ़ी अच्छा सेटअप बना हुआ है। तो बस इसमें कॉशियस क्या है, कॉशियस रहने की ज़रूरत है थोड़ा सा। कॉशियस क्यों रहना है? रिजल्ट्स, रिजल्ट्स नहीं आ रहे, तो ये एक कॉशियस होने की बात है, ठीक है। बाकी शेयर में बढ़िया है। अगेन मैं दोबारा रिपीट कर दूं ये चीज़, रिजल्ट अगर थोड़े बहुत भी ठीक आ गए, नॉर्मल आ गए, हल्के फुल्के बेकार भी आ गए, कोई दिक्कत नहीं है, वो पॉजिटिव ही हुआ शेयर के लिए। बहुत ज़्यादा कोई शॉकिंग रिजल्ट आ गए तब गड़बड़ हो सकती है, ठीक है। तो ये पुराने वीक्स की रिकमेंडेशन थी। अब आते हैं उन दो रिकमेंडेशन पे जो जस्ट लास्ट वीक मैंने आपको दी थी। उसमें सबसे पहले मैंने एनबीएफसी सेलेक्ट किया था, गोल्ड लोन वाला, जिसका नाम मानापुरम था। बहुत ज़्यादा डीपर करेक्शन में है शेयर, लगभग 50% टूट चुका है। शेयर का ऑल टाइम हाई बना था 8 नवंबर 2021 को 2024 रुपये का। वहाँ से शेयर में बहुत ज़्यादा डीप करेक्शन आया, 50 के 60% का करेक्शन था। शेयर ने अपना लो बनाया था जून में इन्फ्लेशन कंसर्न में 81 रुपीज़ का, लगभग 60 से 70% का करेक्शन था। उसके बाद एक पैटर्न होता है, price action पैटर्न होता है, इसे हम कहते हैं इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर। उसकी फॉर्मेशन से ये कर रहा था। इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर में हम कब बाय करते हैं? जब उसका नेकलाइन का ब्रेकआउट हो जाता है। लास्ट वीक मैंने इसे रिकमेंड किया था, तब नेकलाइन का ब्रेकआउट नहीं हुआ था, क्योंकि मैं इसको थोड़ी सी इसमें एडवांस थ्योरीज लगा रहा था जो पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकती थी कि ब्रेकआउट होगा कि नहीं। तो बहुत इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल गैन लेवल था सौ रुपये पे, वहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा था, दैट्स वाई इसको रिकमेंड किया था। आ, ऐसा लग रहा था कि रेडी फॉर नेकलाइन ब्रेकआउट है। अभी हल्का सा नेकलाइन के बराबर ही क्लोज देकर गया है, तो एक कन्विंसिंग ब्रेकआउट तो हुआ नहीं है, होपफुली अगले हफ्ते हो जाएगा। शॉर्ट टर्म टारगेट मैंने लास्ट वीक दिया था कि अगले वीक आप शॉर्ट टर्म टारगेट के लिए खरीद सकते हो 105।
वो सक्सेसफुली हमारा अचीव हो गया है। अगर आप देखोगे तो इस वीक का जो हाई लगा है वो एक सौ छः रुपये का लगा है, एक सौ छः रुपये पंद्रह पैसे का लगा है। तो अगर आप बहुत शॉर्ट टर्म ट्रेडर थे तो होपफुली आपने टारगेट अच्छी प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। अगर आपका थोड़ा सा लंबा व्यू है तो आप बैठ सकते हो, 110 तक के टारगेट दिखा सकता है। स्टॉप लॉस 100 ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस होना चाहिए। अपसाइड पोटेंशियल जो ये दिखा सकता है वो एक सौ पच्चीस रुपये का दिखा सकता है, ठीक है। इसके अलावा dixon technology रिकमेंड किया गया था लास्ट हफ्ते। क्यों रिकमेंड किया गया था वो मैं डिस्कस करता हूँ। उससे पहले ये भी बहुत डीपर करेक्शन में है, 6243 का ऑल टाइम हाई है 18 अक्टूबर 2021 में। तो एक चीज़ सब में कॉमन है, जितने हम ऑलमोस्ट शेयर डिस्कस कर रहे हैं अपार्ट फ्रॉम tcs, अक्टूबर नवंबर में last year all time high लगा के सब एक डीपर करेक्शन में चल रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट support लेवल था बयालीस हज़ार पचास का, सॉरी बयालीस सौ पचास का, फोर्टी टू फिफ्टी का। Very very important support level, Gann level चार हज़ार पे था। तो एक जोन सा बन रहा था चार हज़ार से बयालीस सौ पचास का, वहाँ पे कंसोलिडेशन चल रहा था, ये आप देख सकते हो। इसने दो तीन हफ्ते पहले एक hammer कैंडल भी बनाई थी जो बुल के कमबैक को शो कर रही थी। तो लास्ट वीक इसके बाद हमने इसे रिकमेंड किया था और जो टारगेट मैंने कहा था वो पैंतालीस सौ का पहला टारगेट, सैंतालीस सौ पचास दूसरा टारगेट, और जो अपसाइड पोटेंशियल दिख रहा था वो पाँच हज़ार रुपये का दिख रहा था। इस हफ्ते अगर हम देखें तो इसका हाई है फोर्टी फोर फिफ्टी का, फोर्टी फोर फिफ्टी का हाई है, टारगेट से पचास रुपये नीचे तक गया था और क्लोजिंग आई है फोर्टी थ्री एट्टी नाइन की, एक बुलिश कैंडल बना के बंद हुआ है। पैंतालीस सौ मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चांस है अगले हफ्ते लग जाना चाहिए। पैंतालीस सौ क्रूशियल लेवल है, अगर उसका ब्रेकआउट करता है यानी उसके ऊपर वीकली क्लोजिंग देता है, सस्टेन करता है, तो आप सैंतालीस सौ पचास के लिए बैठ सकते हो। और अगर आप दो तीन महीने का वेट कर सकते हो, पेशेंस रख सकते हो, तो पाँच हज़ार आपका अगला डेस्टिनेशन होना चाहिए शेयर में, ठीक है। अब ये पास्ट वीक्स की रिकमेंडेशन थी। इस हफ्ते मेरे पास दो रिकमेंडेशन है, दो अच्छे सेटअप्स हैं। एक है डी मार्ट का, एवेन्यू सुपर मार्ट के नाम से भी हम इसे जानते हैं। आ, बड़ा इंपॉर्टेंट support आ रहा है बयालीस सौ पचास पे, ठीक है जी। उस पे इसने पिछले हफ्ते hammer कैंडल की फॉर्मेशन करी थी। अगेन hammer कैंडल एक कैंडल है जो बुल के कमबैक को शो करती है। अगर आप बिगनर्स हैं, आपको नहीं पता hammer के बारे में, ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की जा चुकी है सिंप्लीफाइड, आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। शेयर क्लोज हुआ इस हफ्ते तिरालीस सौ सात रुपये में। जो इसमें टारगेट दिखता है, जो 90 परसेंट चांसेस है जो ये शो कर देगा, वो पैंतालीस सौ रुपये का है। अच्छा बाय है, बाय किया जा सकता है। अपसाइड पोटेंशियल इसमें सैंतालीस सौ पचास और पाँच पाँच हज़ार का दिख रहा है। स्टॉप लॉस होना चाहिए बयालीस सौ पचास ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस। और अगर आप थोड़े से इन्वेस्टर टाइप में या स्विंग ट्रेडर हैं, दो चार महीने का व्यू रख सकते हैं, तो मेरा ये रिकमेंडेशन रहेगा चार हज़ार से बयालीस सौ पचास के जोन में उठाओ, एक्युमुलेट करो। बहुत अच्छा जोन है, बहुत अच्छे रिटर्न ये यहाँ से शेयर आपको दे सकता है, ठीक है।
अब चलते हैं लास्ट रिकमेंडेशन पे, India Mart. Again India Mart बड़े डीपर करेक्शन में है। शेयर का ऑल टाइम हाई दस हज़ार के आसपास का है, लास्ट ईयर लगा था, वहाँ से शेयर ने बड़ा डीपर करेक्शन लिया है। चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार रुपये का शेयर चल रहा है, पचास परसेंट के करेक्शन पे खड़ा है। बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है पैंतालीस सौ का, एक लेवल था बयालीस सौ पचास का, इसमें भी जैसे डी मार्ट में था, वहाँ पे शेयर कंसोलिडेट हो रहा था चार हफ्ते से, चार पाँच हफ्तों से। इस हफ्ते उसका और पैंतालीस सौ को रसिस्ट कर रहा था, इस हफ्ते पैंतालीस सौ के ऊपर क्लोजिंग देकर गया है। इसमें भी इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बन रहा है, but inverted head and shoulder पे बाय कब करा जाता है, जब नेकलाइन का ब्रेकआउट होता है। आइडियल अप्रोच है ये। बट मैं यहाँ अगेन कुछ एडवांस थ्योरीज लगा के ये देख पा रहा हूँ कि पैंतालीस सौ पे ये कंसोलिडेट कर रहा है, आ, उसका ब्रेकआउट देकर गया है। अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो चांसेस हैं कि ये ब्रेकआउट कर देगा नेकलाइन का। तो थोड़ी सी अर्लियर रिकमेंडेशन दे रहा हूँ। शॉर्ट टर्म टारगेट जो ये दिखा सकता है वो सैंतालीस सौ पचास और पाँच हज़ार के हैं। जो स्टॉप लॉस होना चाहिए इसमें पैंतालीस सौ ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस होना चाहिए। अगर आप इन्वेस्टर टाइप हो, तीन चार महीने का व्यू रख सकते हो या साल भर छः महीने का रख सकते हो, तो चार हज़ार से बयालीस सौ पचास के जोन में मिले, एक्युमुलेट करो, बढ़िया रिटर्न ये शेयर भी आपको यहाँ से दे सकता है। तो ये थे इस हफ्ते के रिकमेंडेशन विथ प्रॉपर रीज़न। मैं उम्मीद करूंगा कि उम्मीद करता हूं कि आप इनको देखोगे, इनके पीछे के जो रीज़न समझाए हुए हैं, ये नहीं देखोगे कि मैंने क्या बाय किया है क्या सेल किया है और कर लो वो चीज़। जो रीज़न समझाए वो समझने का ट्राई करो ताकि आप भी खुद ऐसे सेटअप चार्ट में देखो तो ट्रेड पकड़ पाओ। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये ट्रेड्स आपकी प्रॉफिटेबल ट्रेड करने में हेल्प करेंगी। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हम ऐसी और वीडियो लेकर आएँ तो आपको उसके बारे में पता चलता रहे, आप सीख पाओ, प्रॉफिट भी अर्न कर पाओ। कोई सजेशन देना चाहो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो, वेलकम है उसके लिए। और मैं उम्मीद करता हूँ आने वाला वीक आपके लिए प्रॉफिटेबल हो। Happy trading, thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए।